बिहार में अब सभी पंचायतों में रहने वाले लोगों के लिए यह खबर बेहद सहूलियत वाली है। सरकार कुछ ऐसा करने जा रही है जिसके बाद आपको इधर उधर का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। जाति आवासीय आय प्रमाण पत्र बनाने के लिए आप जैसे भटकते थे वैसे अब नहीं भटकना होगा। शीघ्र ही लोक सेवा केंद्रों के जरिए पंचायतों में जाति आवासीय आय और आचरण पत्र मिलने लगेंगे। पंचायतों के लिए एक एक लेखापाल एवं IT सहायकों की नियुक्ति होगी। पंचायती राज्य मंत्री सम्राट चौधरी ने ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि बेल्ट्रॉन को नियुक्ति प्रक्रिया की जिम्मेदारी दी जाएगी। भाजपा प्रदेश कार्यालय में पंचायती राज्य विभाग के एक साल के कामकाज का ब्यौरा दे रहे पंचायती राज्य मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा कि पंचायत सरकार को अप्रैल में जमीन पर उतरने की तैयारी की जा रही है। इसके लिए सभी विभागों से समन्वय की व्यवस्था की जा रही है। हर पंचायत में प्रतिदिन कम से कम तीन विभागों के अधिकारी को बैठने का शेड्यूल बने ताकि ग्रामीणों को पंचायत स्तर पर कोई परेशानी न हो। इसके लिए विभागों से नोडल पदाधिकारियों के भी नाम मांगे गए हैं। उन्होंने बताया कि बाईस सौ से अधिक पंचायत सरकार पूरे भवन बना चुकी है। वर्ष 2024 तक सभी पंचायत सरकार भवन का निर्माण पूरा करने की योजना है। वर्तमान में जिन पंचायतों में भवन तैयार नहीं है वहां पर स्थानीय समुदाय भवन में इसे संचालित किया जाएगा। इसके अलावा पंचायतों में स्थापित लोक सेवाओं के अधिकार कानून को नियमित रूप से बेहतर रूप से संचालन को लेकर एक एक लेखापाल और IT सहायकों की नियुक्ति होगी। हर पंचायत में लोक सेवा केंद्र का हर हाल में नियमित संचालन सुनिश्चित किया जाएगा। पंचायती राज्य मंत्री सम्राट चौधरी ने बताया कि विधान परिषद चुनाव में पंच सरपंचों को मताधिकार मिलना चाहिए। हमने केंद्र को प्रस्ताव भेजा है। सम्राट चौधरी ने पंचायतों के विकास के लिए केंद्र से मिलने वाले पच्चीस हजार करोड़ रुपए की उपलब्धियां भी गिनवाई है। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।